नमस्कार न्यूस वर्ल इंडिया देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ कावेंदर चौहान उत्रप्रदेश के इस खास बुलिटिन की शुवात करेंगे आगरा से आ रहे इस खबर के साथ जहां बीजेपी अनुसूचित मोर्चा की बैठक संपन हो गई वह बैठक में सैकडों की संख्या में बीजेपी कारिकारताओं ने हिस्सा लिया और बीजेपी अनुसूचित मोर्चा के प्रदेश कारिकारीनी के पदाधिकारी भी मौके पर मौझूद रहे इसी के साथ ही बैठक में 2022 के चुनावों को लेकर जमीनी स्थर पर रणनीती तयार की गई है अधिवेशन में 2022 में 2022 में सरकार बनाने को लेकर प्रतिक्या भी ली गई तो तस्वीर आप देख सकते हैं आगरा से तस्वीरे हैं जहाँ पर चुनावों को लेकर जमीनी स्थर की रणनीती बनाई गई है प्रदेश सद्दक्ष स्री रामचंद कन्नोजिया जी कैबिनिट मंतरी स्री रजावपती सास्त्री जी अन्न मंतरी हां पर उपस्तेत हैं आज इस कारिशमते की बैटक में राज देते हैं भारतिक और सामा जी को यह प्रस्ता जाएंगे उन पर चर्चा होगी और संसोदोनों सहित वो प्रस्ता पारित किये जाएंगे भारति जन्ता पार्टी की जोसे केंदर में प्रदेश्मन सरकार बनी है यह भारति जन्ता पार्टी सबका साथ सबका बिकास और सबका बिस्तास को साथ लेकर ये सब को ये काम करते हैं ये सरकार और इसी वेसे जो दलिज समाज है पिश्वा बर्ग है वो भी सी है महला है जिदे युबक हैं सब के लिए इनों ने ये कार्ड किया है आज जो दलिज समाज है ये प्रधान मंतरी अबाश योजना के अंतर गैस छूला और आइसमान भारत कानपूर के व्यापारी मनीश गुपता की मौत के बाद अब इस पर सियासत शुरू हो गई है मनीश गुपता का रोप है कि उत्तर प्रधेश पे जब से योगी सरकार आई है तब से व्यापारी अपने आपको असुरक्षित महसूस कर रहा है व्यापारी मनीश गुपता के पुलिस की तरफ से चेकिंग के नाम पर हत्या की गई है समाजवादी व्यापार सभा इस हत्यकान का पुर्जोर विरोध करती है और दोशी पुलिस कर्मियों के खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई के मांग करती है देखिए उत्तर पदेश में जब से योगी सरकार आई है व्यापारियों का बहुत ही दुरभाग है हमारे एक ब्यापारी कानपूर के बर्रा निवाशी मनीज गुप्ता जो कि गोरकपूर किसी कारण अपने कारेशे गए हुए थे वहाँ पर पुलिस ने चेकिंग के नाम पर उनकी बेरहमी से बरवर्ता पूर्वक मारा भी था जिससे उनकी वहाँ मैत्ती हो गई यह एक सरासर हत्या है जिस बेरहमी से मनीज गुप्ता को मारा गया है निश्चीत रूप से एक गुप्ता पदेश सरकार के उपर प्रस्टे चिन नहीं कि आखिर आपकी सरकार में व्यापारी सुरस्चित क्यों नहीं है पूरे परदेश में आई दिन व्यापारी के हत्या लूट की घटना एं व्यापारीयों से क्षाज पथूली आम है आज महा महेम राश्टपती महा महेम राजपाल महुदा कि को हम ने एक घ्यापन दिया है मानी जिलाथकारी महँदा के माध्यम थे और उनसे यह मांग करी है कि मनीज गुपता के परिजनों को न्याय दिये जाए उनकी पत्नी को सरकारी नौकली दी जाए और उनको कम दे कम एक क्रोड़ का माबिय जी जाए जिस्ते की वे अपने परिवार का परणपोर्ट करते हैं तो कानपुल से हमाशाद असुनी अवस्ती जुड़ गए हैं अवस्ती साब बहुत बहुत शौकत है आपको आवाज आ रही है मेरी है हलो आवाज सुन पा रहे है आप मेरी आपको बता दें कि व्यापारी मनीज गुपता की मौत से पूरे प्रदेश में जगा जगा व्यापारियों में रोज दिखाई दे रहा है समाजवादी पार्टी के व्यापार सवा ने भी जला मुख्याले पर कानपुर में राजपाल के नाम ग्यापन सौपा है और जमकर प्रदेशन किया नारेवाजी भी किया आपको बता दें कि कानपुर में व्यापारी मनीश गुपता की मौत के बाद अब इस पर सियासत बहुत घर्मा चुकी है लगातार देश भर में अब इसको लेकर चर्चा शुरू हो चुकी है मनीश गुपता आपको बता दें कि गोरखपुर में पुलिस ने घुस कर रही तलाशी के नाम पर पीट-पीट कर कथे तौर पर हत्या कर दी थी जिसके बाद अब पूरे प्रदेश में ये मुद्दा गर्म हो चुका है मनीश गुपता की मौत परव ताज नगरी में हंगामा शुरू हो चुका है दरजनों सपायों ने योगी सरकार पर जवानी हमला किया है अब बाद बंकी में रेप केज में फंसे बस पास आंसाद अतुल वड़ाओं ने वानी ने वानी ने वानी ने वानी हमला किया है राय मामले ने लंबित सीओ बगहिल को वाराडसी पुलिस ने बारा बंकी से गिरफतार कर लिया है पुलिस ने वाराडसी से लखनों जाते समय बारा बंकी में टोल प्लाजा से बगहिल को गिरफतार किया है वोई डियस्पी भगेल से वाराडसी पुलिस पूछताज कर रही है इसी के साथ ही उन पर बड़ी कारवाई भी हो सकती है वोई एक बार फिर न्यूस वर्ल्ड इंडिया की खबर का बड़ा सर्दिया देखने को मिला है आपको पता दें अमेठी के जगदीशपूर मिश्रॉली गाउं में कई दिनों से वहाँ के स्थानी अलूम रोड नहीं तो वोट नहीं का वोट लगा कर सरकार के खिलाफ अपना विरोध दर्च करा रहे थे वहीं अमेठी डियम अरुड कुमार ने मामले का संगान लिया और जगदीशपूर बीडियो को निर्देश दिया डियम के निर्देश पर बीडियो और सेक्रेटरी जगदीशपूर गाउं पहुँचे और गाउं में सड़क को लेकर ग्रामेडों से बातचीत के तो निउस वर्ड इंडिया की खबर का ये बड़ा असर हुआ है जहां अमेठी में सड़क नहीं तो वोट नहीं की बात कह रहे थे लगातार ग्रामेडी जिसको लेकर अब अधिकारियों ने इसका संग्यान ले लिया है डियम ने सीधे तोर पर आदेश दिये थे कि वहाँ जाईए और चेक कीजिए कि क्या कुछ है तस्वीरे तो डियम के निर्देश पर बीडियो और सेक्रेटरी जग्दीशपूर गाउं पहुँचे और गाउं में सड़क को लेकर ग्रामेडों से बातचीत भी की है तो आगे क्या कुछ होता है ये देखना होगा लेकिन आपको बता दे कि लगाता नियूस वर्ल इंडिया पर इस खबर को चलाए गया था जिसके बाद अब डियम अमेठी ने इस पर संग्यान लिया है और डियम ने सीधे तोर पर अधिकारियों को निर्देश दिये है कि व मैंने ग्रामेरों की जो समस्याएं थी उनको मौके पर जाकर देखा और ये बाया कि जब इस पुछ से सुल्तान को जाने वाले संपर्क मार्ग से पीचरोज उस ग्राम तक जाती है फरन्तु बीच में रेलवे क्रासिंग होने के का उस ग्राम को जोड़ नहीं पा रही है उ सपफ़की सटक बनी हुई है और रेलवे क्रासिंग पार करने के बाद ही उनके गाओं में ख़ड़न या तो उस पर अंदर बास बना दिया जाए अथ्वा मी बना करके भी उसकी समस्या का समयधान के जा सकता है दूसरा संपर्क मार्ग जो नहीं दिया जा सकता है वो गाउंड से लगभग देड़ किलोमेटर दूर पर मंगवली ग्राम पंचायद के जबर का पुरुवा की पास में एक अंडर पास बना हुआ है जो अंडर पास जबर के पुरुवा ग्राम पंचायद मंगवली से यदि एक संपर्क मार्ग उस ग्राम तक बना दिया जाए तो उनकी समस्या का समाधान हो जाएगा इस खबर पर जादा बाचीर के लिए हमारे सही होगी रडविजय हमारे साथ जोड़ चुक है रडविजय है पत्रकारता के लिया से देखा जाए तो यह हमारी बड़ी जीत है क्योंकि लगाता न्यूस वर्ल इंडिया पर इस खबर को चलाया गया था और अब आखिर में ड सब्सक्राइब कि जाकर जाकर ग्रामीडों से क्या कुछ बातचीत की है और वहां पर इनों ने जो कुछ देखा सड़क नहीं थी तो जो कुछ देखा उसके बाद इनका क्या कुछ कहना है जी हम आपको बताना चाहेंगे कि वहां पर जो सब्सक्राइब कर देखा जाता रहे थी जिसके लिए वहां पर रेल्वे के अधिकारी भी पहुंचे और उन्होंने पूरी जानकारियां लिए ग्रामरों से बात की और एक नया नए सिरेशन ने तरीकर एक रास्ता बनाने के प्रयास करने की बात कहीं जा रहे हैं इसके साथ यह कौची रणवीजा जानना चाहेंगे कि वहां जब अधिकारी पहुंचे उन्होंने सब कुछ देखा ग्रामीडू से बातचीत की अब संग्यान तो ले लिया गया है लेकिन कब तक आश्वासन के तौर पर क्या कुछ कह गया है कब तक रोड बनकर तैयार हो जाएगी क्या 2022 चुनाओ के देखते हुए क्या उससे पहले रोड इन ग्रामीड वासियों को मिल सकती है जी हम आपको बतारों चाहेंगे कि ऐसा कई बार हुआ है कि कहीं कहीं जब चुनाओ का मामलाद नज़ी करता है तो लोग प्रास करते हैं कि देखा जाए तो मौक्ते पे जो अमेठी बीजेटी के जीलाग धेक्ष दुर्गेश तुर्पाटी जी है यह उन्ही के जाओ है य जब बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए तो न्यूजवल इंडिया की खबर का यह बड़ा असर हुआ है लगा था टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं हमाई तरव से खबर दिखाय जाने के बाद डियम ने इस खबर का संग्यान लिया था जिसके बाद अ हाथरस में बहुत चर्चत हाथरस बिटिया कान को लिकर आज लोग सड़को पर कैंडल लिकर ढिकले हैं लोगों ने ये कैंडल माच पुलिस और प्रशासन की महाजूदगी में निकाला इसी के साथी लोगों ने हाथरस के बिटिया को नयाय दिलाने के लिए 20 मिनिट का मौ जिसके चलते हैं लोगों ने सडकों पर केंडल मार्च निकाला है आप तस्वीरों में देख सकते हैं यह केंडल मार्च की तस्वीर है जहां के पिटिया के लिए सडकों पर लोग उतर आए है जिसके बाद पुलिस की तरब से पूरे मामले का खुलासा किया गोई अध्रमार्च निकाला है जानकारियां भी दी गई है पुलिस ने गिरफतार अभ्यक्तों को फिलाल जेल भेज दिया है और आगे की कारवाई भी पुलिस जुट गई है तो गाजियाबाद की तस्वीर हैं जहां पर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने आठ अंतर राज्ये चोरों को गिरफतार किया है आपको पुरे मामले की जानकारी देते हों बता दे कि आरूपी सिगरेट के बड़े गोदामों को निशाना बनाकर लाखों पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां पुलिस ने आठ वो अब्युक्तों को गिरफतार कर जेल बेज दिया है और छे ऐसे अबिद्ध जो माल को रखते थे या माल बेज थे अनको गिरफतार किया गया है जिनके द्वारा आनंद इन्डस्टियल एडिया में करीट दो महीना पहले पर चोरी गयी थी बार्वी इसके उनका सबका खुरासा किया गया है इनके द्वारा दो गाड़ियाँ जो चोरी में यूज की गयी थी लिग्ये इनसे 5 लाग रूपी की सिगरेट और करीब 8 लाग रूपे बरामत किये गए दिली के पास गाज़ेबाद की थाना साहवाद पुलिस ने 5 लाख रूपे की महंगी सिगरेट बरामत की है 378 आरोपियों को भी हिरासत में लिया गया है आपको बताते कि वही आरोपियों हैं जिन्होंने ये सिगरेट गोदाम से चोरी कर ली थी हलाकि पुलिस की मुस्तैदी इसे कहेंगे जिसे चंद घंटों में इस बड़ी चोरी को खोला गया है आरोपियों को पास से 8 लाख रूपे की नगदी और ये दोनों लगजरी कारे भी बरामत की गई है अब ऐसे में पुलिस पूरी तरीके से मुस्तैद थी बारी थी इन आ 5 लाख रूपे की कीमत की ये मालबोरो की सिगरेट जो की काफी महंगी सिगरेट है ब्रेंड़ेड है ये आरोपियों से बरामत की गई है वैसे में पुलिस ने इन सभी आरोपियों को हिरासत में लेकर जब पूश्टाश की तो नहीं बताया कि ये अंतराज्य चोर है जो कि इन आरोपियों से बरामत की गई है फिलाले इन सभी आरोपियों को जेल भेज़े जा रहा है गाजबाचे जितंद्र भाटी न्यूज वर्ल्ड इंडिया अमीरपुर के चिकासी थाना शेतर में 12 अगस्त को माय के आई नव विवाइत महिला के साथ गाउं के दो यूवकों ने गैंग रिप की वारदात को अंजाब दिया था वहीं आरोपियों ने पीडिता का वीडियो भी बना लिया था आरोपियों ने वीडियो सोशल मीडिया पर वारिल कर थिया इसके बाद पीडिता ने आरोपियों के खिलाफ ठाने में तहरीर दी और आरोपियों के खिलाफ कारवाही करने के मांग की है पूरा मामला है जहां पर 12 अगस्त को माय के आई थी नव वेवाईता और उसके साथ गाउं के दो यूकों ने आरूप लगाया है महिला की तरफ से महिला के परिवारों की तरफ से कि यूवकों ने गैंग रेप की वारदात को अंजान दिया था इसके बाद आरूपियों ने पेड़िता का वीडियो भी बना लिया था और इसको सोशल मीडिया पर वारल कर दिया था पेड़िता ने आरूपियों के खिलाफ थाने में F.I.R. दर्च कराई है जिसके साथ ही नयाय की भी गुहार लगाई गई है आगरा में पुलिस ने ट्रकों पर फरजी नंबर डाल कर बेचने का धन्दा चलाने वाले गैंग का स्टीफ ने कारवाई कर परदा फाश किया है इसी के साथ ही पुलिस ने गिरों के दो सदस्यों को भी गिरफतार कर लिया है पुलिस ने गिरों की निशान देही पर साथ ट्रक भी बरामत किया है इसी के साथ ही पुलिस ने गिरों के सदस्यों से पूछताच भी की पुलिस ने कहा है कि इस कड़ी में अभी कई और नाम सामने आएंगे तो आगरा की ये तस्वीर हैं जहां पर ताज नकरी में स्टेफ के बड़ी कारवाई देखने को बली है पुलिस ने अंतर जाराज्ये गैंका परदा फाश किया है जिसके बाद पुलिस ने कहा है कि अभी तो ये शुरुआत है इसके बाद आगे भी कारवाई जी तरह की जारी रही और भी लोग हैं जिनको जल्द ही गिरफतार किया जाएगा आपको बतारे कि पूरे मामले में जो आज के ताजा मामला है उसमें गिरों के दो सदस्यों को गिरफतार किया गया है पोलिस ते गिरोह की निशान देही पर साथ ट्रक यहां से सुनियेगा दर्शकों साथ ट्रक भी बरामत किया है इसी के साथ पोलिस गिरोह के अले सदस्यों की भी धून में लग गई है इंडिर श्टेट में उस पे कुछ प्रावडम है मिंद्यों से ऐसे ट्रकों कthy दिफाल्ट होकी रहती हैं उनको टर्गेट करते उनके माल्त करते हैं उनसे बहुत ओने पोने दाम में ट्रक ले लेते हैं फिट ट्रक लेने के पर चाथ जो आर्टियों की मिली भगास से एक जो सेकेंड़ी डाटा उपलग कराते हैं इंजर नमबर चेशिस नमबर को उसको पहले वाले डाटा को रब करके उसके उपर से नय डाटा को सुपर इतनी बारीकी से एक काम करते हैं कि सामान निजाज में इनकी आर्सी नमबर चेशिस नमबर पकड़ में नहीं आते हैं इन तैयार पेपरों को फिर से जब वो पूरी तरह गाली कंप्लीट हो जाती तो फिर से इन गालियों का ये रेजिस्टेशन करा करके उसको लोन करा ले इसमें राजो के लोग सामिल हैं कई दिपार्टमेंट्स के लोग के दलाल सामिल है इनका जो मिस्तरी है उसके मिस्टेशन करे जानकारी की गई थी तो उस बताया कि를 इन सोनमबे से इस तरह की गाल्यों में Colonize पुलिस को एक शिकायती पत्र दिया और उसमें ये अरोप लगाया है कि उसी के इलाके का ही रहने वाला एक यूवक को उसके घर आया और उसको फरकावाद के लोहियरा अस्पताल में नौकरी करवाने की बात कहे कर बहला फूसला कर उसको फरकावात लेकिया यूवती का अरोप है कि वहाँ पर उसने यूवती के साथ दुराचार किया और उसके बाद सादे कावज पर हस्ताक्षर करा लिया जब यूवती ने मामले की पुलिस ने शिकायत करने की बात कही तो यूवक उसको गाउँ छोड़ कर चला किया है उसको फर्खाबाद लोहिया उस्पताल में नौकरी दिलाने की बात की थी जिसके बाद उसके साथ दुराचार किया और इस पूरी घटना को अंजाम देने के बाद यूवक उवती को गाउँ में छोड़ कर फरार हो गया इसके बाद अब यूवती ने थाने में शिकायद दर्श कराई है और नियाय की गोहार लगाई है इसमें एक महिला ने आरोप ये लगाया है कि एक बेक्ति द्वारा इसको रहला फुसला कर नौकरी दिलाने का बहाना बनाकर परुखावाद ले गए और वहाँ पे इसके साथ बनाद कार किया है इस सुचना पे अभियोग पंजिकृत किया गया है और पीडिता का मेडिकल परिच्छाण और अन्य विदिक कारवाई की जा रही है अब गष्टे लगे के अपने कमरा पर लगे अब नौकरी दिलाने के रहे दो के मतुरा के गोवर्धन गाओं आने और में चार सितंबर को जलनिगम के लापरवाही से हुई पांच साल के मासूम की मौत के बाद मरत बच्चे के पिता गेंदा लाल को चार लाख रुपए की सहायता मुख्यमंत्री राहत कोश की तरफ से मिल गई है पिडिता गेंदा लाल ने बताया है कि विकास हमारे घर सांतुना देने आए और गाओं के ही जनसेवा केंदर में पैनकार्ट बनवाया और इस दौरान आए खर्चे का खुद ही वहन किया हम बच्चे को तो वापस नहीं ला सकते लेकिन जगह खरीद कर हम अब खुद का छूटा सा घर बना लेके समाच से भी विकास दादा ने कहा पेड़ित गेंदालाल जी अनपड़ थे तो मैंने उनके साथ कई बार तहसील, बैंक और बिजली घर जाकर समबंधित अधिकारियों से बात चीत की और एक बार फिर नवागत उपजिलाधिकारी से भी राहत में देरी आने की बात पताई विकास दे मुख्यमंत्री समें तहसील के अधिकारियों से लेकर सभी संबंधित अधिकारियों का धन्यवाद किया और बोले कि पेड़ित परिवार को अब खुद का धर मिल चाएका और जो जो भी अधिकार समेदब एश्ची गाणनारा उनके पैसे दिलावनय आए आयान बोलॐ का कि Consider काल पर किक इंसानीयात होने किना हbor किनके साथ कर्म से करना करला हुआ करक्फेले एंपर न में निनकों और गया तुम पूचा और हम और है कि ठाता कर ऐंक पर खुल्ष यह कोई ऐसा नहीं तो में कोई बताना चाहूँगा घंदालल जी कांशार कि कि अधर विए उनकी इनकी दौरान मद्जी कि जूट बोल कर वह चाहिए तक बड़ी बड़े दिगित नेता हमके पास से चलेगे लेकिन लिकिने उन्य उन्पवारीब यह उन्होंने बहुत हमारा विकास दाडा के इस्कूल में हमारी बच्ची और उसमें पढ़ती है और विचारा कोई पैसा ने कोई ध्री सेवा है और इन्हों ने बिकास दादाम ने बिल्गी गटे लेके तैसीर लेके हमारा पूरा सज्योग दिया है तो फिलाल के लिए उत्तर प्रदेश के इस खास बुलेटिन में इतना ही बाकिदेश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बरिए येगा न्यूस वर्ल्ड इंडिया के साथ दाने वादा